और यहाँ पे गूगल मीट में ये इंपॉर्टेंट बात है कि गूगल मीट में कोई भी डिस्कनेक्ट हो जाता है या फिर गायब हो जाता है स्टूडेंट, तो समझा जाएगा कि उस पर यूएमसी केस बना दिया जाएगा सिर्फ सीधा। तो welcome back to my channel. और Kurukshetra University के स्टूडेंट के लिए कुछ नई जानकारियाँ, नई अपडेट लेकर आया हूँ आपके इवन सेमेस्टर के एग्ज़ाम को लेकर, जो कि आपको पता है कि गाइडलाइन आ चुकी है। जिन्होंने वीडियो नहीं देखी उसकी वीडियो देख सकता है। और आप सभी के जो एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड से करवाए जाएंगे। बाकी स्टूडेंट हैं उनको लेकर भी जल्दी से गाइडलाइन आने की पूरी संभावना है। जब भी अपडेट मिलेगी आपको बताते रहेंगे। और जो स्टूडेंट चैनल पे नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और इसके साथ जो हमारे साथ इंस्टाग्राम पे जुड़ना चाहता है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो उसको जाके फॉलो कर लेना। और कुछ जो भी ऑनलाइन एग्जाम देना चाहते हैं तो आपके लिए जो इंपॉर्टेंट वीडियो है, जैसे पीडीएफ को लेकर, ठीक है, answer sheet को लेकर, और इसी प्रकार से गूगल फॉर्म को लेकर भी मैंने वीडियो डाल रखी है डिस्क्रिप्शन में। तो गूगल फॉर्म पर जो है आप प्रैक्टिस कर सकते हो, आपको पता लग जाएगा कि कितना टाइम लगता है, जिससे आप अपना जो है टाइम मैनेज कर सकते हो कि पीडीएफ बनाने में हमको कितना टाइम लगेगा, उसके बाद गूगल फॉर्म पे जो है अपलोड करने में कितना टाइम लगेगा। तो सभी स्टूडेंट उसको जाके एक बार जो है प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिए, आपके लिए ही फ़ायदा होने वाला है। ऑनलाइन परीक्षा देने वाले जितने भी स्टूडेंट हैं उन पर जो है ऐप के जरिए नज़र रखी जाएगी प्रोफेसरों के द्वारा, ठीक है। और अब जो स्टूडेंट है, काफ़ी स्टूडेंट को किसी ने बोला है कि जो ऑनलाइन एग्ज़ाम है उसमें कैमरा जो है ऑन नहीं रहता, आपको ऐसे ही करना है, पाँच चार मिनट के लिए रहता है। ऐसा कोई भी बात नहीं है, हमने भी रेगुलर में एग्ज़ाम दिए हैं। तो जो रेगुलर वाले स्टूडेंट होते हैं उन पे जो कैमरा है वो पूरे टाइम ऑन रहता है, ठीक है, तीन घंटे चार घंटे पूरे टाइम ऑन रहता है। बाकी वो कॉलेज कॉलेज पे डिपेंड करता है कि वो कॉलेज किस प्रकार का टीचर है आपके पास, ठीक है, वो बंद भी करवा देता है, लेकिन पूरे टाइम के लिए, क्योंकि रेगुलर वालों के लिए जो रिकॉर्ड है वो रखना ज़रूरी होता है तीन महीने तक, तो आप पे जो है कैमरा पूरे टाइम ऑन रहेगा। और कैमरे में, कैमरे को लेकर आपके लिए जो भी समस्या है उस पर मैंने अलग से वीडियो बना रखी है कि कैसे क्वेश्चन पेपर देखोगे, वो इस वीडियो में भी मैं आपको बताऊंगा। और यहाँ पे बताया गया है कि कॉलेजों में ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड से जो है तेरह जुलाई से यूजी और पीजी के एग्जाम होने वाले हैं। तो वो ऑनलाइन एग्जाम दे या ऑफलाइन एग्जाम दे, या स्टूडेंट की मर्जी होगी और स्टूडेंट को अपने कॉलेज को बताना पड़ेगा, ठीक है। कॉलेज जो है उन पर जूम या अन्य मीटिंग या कोई अन्य ऐप होगी जैसे गूगल मीट होगी, तो उसके जरिए जो है आप पे नज़र रखेगा, ठीक है। और एक इम्पोर्टेंट बात यह है कि आपके जो प्रिंसिपल हैं डॉक्टर पी के वाजपेयी ने बताया कि परीक्षा को लेकर जो विश्वविद्यालय है उनकी तरफ से शेड्यूल आ चुका है। ऑनलाइन परीक्षा देने वालों की जो संख्या वो ज़्यादा है, इन पर प्रोफेसर ऐप के जरिए नज़र रखेंगे। अभी तक विद्यार्थियों के पास 10 जुलाई तक का समय है, ठीक है, 10 जुलाई तक का समय है कि आपको अपने कॉलेज को सूचना देनी होगी कि आप किस मोड को जो है प्राथमिकता देते हैं, आपको ऑनलाइन एग्जाम देना है या ऑफलाइन एग्जाम देना है। और इसके लिए जो कॉलेज है आपसे गूगल फॉर्म के जरिए जानकारी मांग रहा होगा, ठीक है। जो रेगुलर स्टूडेंट है उनको अपने व्हाट्सएप ग्रुप में या फिर गूगल फॉर्म पे जो है आपसे जानकारी ली जा रही होगी कि आपको किस प्रकार से एग्ज़ाम देने हैं। लेकिन जो रीपीयर के स्टूडेंट हैं उनको अभी तक जो है ना तो उनके रोल नंबर मिले हैं, ठीक है, ना उनको अभी तक अपने एग्ज़ाम सेंटर का पता है, ठीक है। तो वो किस प्रकार से अपना जो है रजिस्ट्रेशन करवाएँ, कहाँ पर करवाएँ, ये उनको जो है डाउट बना हुआ है। तो इसमें मैं वो आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पर बताया गया है कि आपके दस जुलाई तक आपको जो है रजिस्ट्रेशन करवाना ज़रूरी है, लेकिन आज नौ जुलाई हो चुके हैं लेकिन रोल नंबर नहीं आए। तो आज जो है रोल नंबर आने की पूरी पूरी संभावना है। और रोल नंबर कैसे डाउनलोड करना है, किस प्रकार से, जब भी अपडेट आएगी एकदम से आपको जो है अपडेट कर दिया जाएगा। और यहाँ पे बताया गया कि अगर किसी भी स्टूडेंट के पास लैपटॉप स्मार्टफोन नहीं है, कैमरे की समस्या है, तो वो कॉलेज में आके जो है ऑफलाइन एग्जाम दे सकता है, ठीक है। और यहाँ पे गूगल मीट में ये इंपॉर्टेंट बात है कि गूगल मीट में कोई भी डिस्कनेक्ट हो जाता है या फिर गायब हो जाता है स्टूडेंट, तो समझा जाएगा कि उस पर यूएमसी केस बना दिया जाएगा सिर्फ सीधा, ठीक है। तो आपको जो है अपना इंटरनेट जो है ठीक रखना है और आपके कैमरे में पीछे कोई ना आए, ये रेगुलर स्टूडेंट के लिए है, ठीक है। तो जो रेगुलर स्टूडेंट है उन पे कैमरा ऑन रहता है और उसके बाद आपको दिक्कत लेने की वैसे तो ज़रूरत नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। कैमरे के सामने भी एग्ज़ाम होगा, सब होगा, आपको पता है, आपने पहले भी एग्ज़ाम दिए हैं। और पेपर करते समय जो स्टूडेंट है उनको कैमरे के सामने रहना होगा। गूगल मीट का माइक्रोफोन है जो, यानी कि माइक्रोफोन है वो आपको ऑफ रखना होगा। अगर आपको कुछ पूछना है, क्वेश्चन पेपर के लिए कुछ कहना है, तो आप ऑन करके कह सकते हो, वैसे ऑफ रखना है आपने, ठीक है। और उसके बाद पीडीएफ बनाकर, पीडीएफ कैसे बनाते हैं मैंने डिटेल से वीडियो बनाई हुई है, प्ले लिस्ट है पीडीएफ के लिए अलग से, उसमें जाके देखिए, आपके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो है, उसको जरूर देखिएगा, ठीक है। पीडीएफ कैसे बनाते हैं, साइज कैसे चेंज करते हैं, पीडीएफ का क्या नाम रखना है, ये सभी बातें मैंने बताई हुई है डिटेल से, आप उसको देख सकते हैं। और उसके बाद पचास रुपये का रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, ठीक है। ये जो एक्स स्टूडेंट है उनको करवाना है, बाकी जो रेगुलर स्टूडेंट है उनको पचास रुपये का रजिस्ट्रेशन नहीं करवाना, ठीक है। जो पास आउट हो चुके हैं उनको करवाना है, क्योंकि उनका जो है अभी तक जो कॉलेज है आपके उनके पास रिकॉर्ड नहीं है, तो इसलिए वो आपसे अपना यूनिवर्सिटी का roll number, class, semester, email ID, WhatsApp number मांगेंगे और इसी पे जो है आपका क्वेश्चन पेपर भेजा जाएगा ईमेल पे, ठीक है। और वहीं पे फिर आपको जो है गूगल फॉर्म का लिंक भेजा जाएगा, फिर वहीं पे आपको अपलोड करनी होगी अपनी answer sheet, ठीक है। अब जो है आपको घबराने की जरूरत नहीं है कि आपका रोल नंबर नहीं आया तो, तो फिर 10 जुलाई तक का टाइम है, तो ऐसी कोई बात नहीं है, आप 10, 11, 12 तक भी करवा सकते हैं, लेकिन जब भी आपका रोल नंबर आएगा तब आपको करवाना होगा, क्योंकि उससे पहले हमको अपना ना ना तो सेंटर का पता लगेगा, ना ही हम कुछ कर सकते हैं, ठीक है। तो आपने उस कॉलेज में जाके जैसे भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं कॉलेज को, तो आपको वहाँ से अपना रजिस्ट्रेशन करवाना होगा पचास रुपये देकर। ये रिपेयर या पास आउट स्टूडेंट के लिए है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे बताया गया है कि आपको सौ परसेंट है जो पेपर करना है, यानी कि पूरा पेपर जैसा आप ऑफलाइन में करते थे, चार घंटे आपको मिलेंगे। ये सभी जानकारी मैंने आपको पहले बता रखी है, डिटेल से गाइडलाइन मैंने बनाई हुई है, उसका लिंक भी मैं आपको जो है प्रोवाइड करवा दूंगा पीडीएफ को लेकर, ठीक है। और गूगल फॉर्म को लेकर आपकी जो है इंपॉर्टेंट वीडियो और ऑनलाइन एग्जाम में क्या क्या आपको दिक्कत आती है, इसको लेकर भी मैंने डिटेल से वीडियो बनाई हुई है पिछली बार, वो सभी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, उन वीडियो को एक बार जरूर देख लेना, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। और आपको घबराने की जरूरत नहीं है कि कैमरा ऑन होगा तो क्या होगा, तो कैमरे के सामने बस एग्ज़ाम देना है, वो सिर्फ ऐसे ही है बस, बाकी आपको ध्यान रखना है कि डिस्कनेक्ट ना हो।